Welcome back dear subscribers. तो आज की इस video par main aapko dikhane वाला हूं कैसे आप sliding transition effect reel video editing कर सकते हो। और इस तरह का वीडियो इंस्टाग्राम पे बहुत दिन से ट्रेंड में चल रहा है, तो आज यही चीज़ आपको सिखाने वाला हूं कैसे आप अपने video में sliding transition effect add कर सकते हो। तो video को लास्ट तक जरूर से देखना और अभी हम अपने video को स्टार्ट कर लेते हैं। सो, video को एडिट करने के लिए आपको दो ऐप्स की ज़रूरत पड़ेगी, फर्स्ट capcut और सेकंड कोई सा भी वीपीएन। तो capcut अगर आपके पास नहीं है then आप हमें इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो capcut ऐप के लिए। और वीपीएन तो आपको प्ले स्टोर पे मिल जाएगा, प्ले स्टोर पे जाके जस्ट आप वीपीएन सर्च कर देना, काफ़ी सारे वीपीएन आ जाएंगे। मैं यहाँ पे सुपर वीपीएन यूज़ कर रहा हूँ, आप भी इसे यूज कर सकते हो। Then उसके बाद सबसे पहले आपको वीपीएन को ओपन करना है, capcut को बाद में ओपन करना है, सबसे पहले वीपीएन को ओपन कर लेना है एंड कनेक्ट के ऊपर क्लिक करके आपको वीपीएन से कनेक्ट हो जाना है, ठीक है। मतलब कि capcut को यूज करने से पहले आप किसी वीपीएन से कनेक्ट हो जाना, जैसे कि मैं यहाँ पे कनेक्ट हो चुका। उसके बाद capcut को ओपन कर लेना, कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। Then आपको न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से अपनी video को आपको सेलेक्ट करना है जिसके ऊपर आप sliding transition effect use करना चाहते हो। लाइक मैं इस वाले video के ऊपर यूज़ करने वाला हूँ, सो इसे सेलेक्ट करके जस्ट डन कर लेते हैं। हमारी जो video है वो यहाँ पे ऐड हो चुका है। उसके बाद आप इसके ऊपर क्लिक कर देना तो ये सीधा हो जाएगा। Then आप देख सकते हो बिल्कुल एक नॉर्मल सी video है। अब इसके ऊपर मैं आपको दिखाता हूँ कैसे स्लाइडिंग इफेक्ट अप्लाई कर सकते हो। और ऐसा नहीं कि एक ही मैं आपको दिखाऊंगा, बहुत सारे आपको मिल जाएंगे यहाँ पे, ठीक है। तो जहाँ पे भी आप इफेक्ट ऐड करना चाहोगे आप वहाँ पे जाना, उसके बाद इफेक्ट वाले सेक्शन के ऊपर आप क्लिक करना। Then आपको यहाँ पे वीडियो इफेक्ट और एक बॉडी इफेक्ट मिलेगा, तो आपको बॉडी इफेक्ट के ऊपर क्लिक करना है। को यहाँ पे ट्रेंडिंग वाले सेक्शन में ही यूनिडायरेक्शनल एक इफेक्ट मिलेगा, इसे सेलेक्ट करना है। जैसे ही आप सेलेक्ट कर लोगे आप यहाँ देख सकते हो आपके video के ऊपर ये इफेक्ट अप्लाई हो चुका है, ठीक है। मे भी हो सकता है इन फ्यूचर ट्रेंडिंग वाले सेक्शन से ये वाला इफेक्ट हटा दिया जाए, तो आप इसका ओरिजिनल लोकेशन भी जान लो, हेलुकिनेशन, हेलुसिनेशन, हाँ ये वाला जो ऑप्शन है ना, इसके ऊपर आप क्लिक कर लेना, यहाँ पे आपको ये मिल जाएगा। पूरा लास्ट में आपको जाना होगा, आप देख सकते हो यहाँ आपको ये इफेक्ट मिल जाएगा, ठीक है। तो सिर्फ इसे आपको सेलेक्ट करना है और जस्ट डन कर देना है। देन आप देख पाओगे ये जो इफेक्ट हो आपके वीडियो के ऊपर अप्लाई हो जाएगा। इसे आप अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट भी कर सकते हो, लाइक इसके ऊपर क्लिक करके जस्ट आप यहाँ पे एडजस्ट के ऊपर जाके इसका स्पीड वगैरह को भी स्लो कर सकते हो। अगर आपको लगता है ये इफेक्ट बहुत फास्ट आ रहा है तो यहाँ से इसका स्पीड को आप थोड़ा कम कर देना और डन कर देना। तो आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से स्लो हो गया, ठीक है। जैसा आपको स्पीड चाहिए होगा उतना आप इसे स्लो या फिर फास्ट कर सकते हो। रोटेट आप करोगे तो कुछ इस तरीके का हो जाएगा, जो कि आप ट्राई करके देख सकते हो अगर आपको डिफरेंट एंगल में चाहिए, वरना आप इसे नॉर्मल ही रहने देना। सो मैं इसे जस्ट रीसेट कर देता हूँ, बस थोड़ा सा स्पीड को कम करके डन कर लेते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हो ये जो इफेक्ट वो अप्लाई हो चुका हमारे वीडियो के ऊपर ट्रांजिशन इफेक्ट। ओके, अब जितना दूर तक आपको ये रिक्वायर्ड होगा उतना दूर तक रख के आप यहाँ पे इसे डन कर सकते हो। और मैं आपको बता देना चाहता हूँ ये जो बॉडी इफेक्ट है ना, इसमें आपको इसी टाइप का सिमिलर इफेक्ट भी मिलते हैं। लाइक आप बॉडी इफेक्ट के ऊपर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे एक क्लोन का सेक्शन मिलेगा। इसमें आप जाओगे तो आपको यहाँ पे भी काफ़ी सारे इफेक्ट मिलते हैं। लाइक ये वाला आप देख सकते हो कुछ इस तरीके का, ठीक है। तो अगर आपको ये सब चाहिए होगा तो इन्हें भी आप यूज़ कर सकते हो। इसे मैं यहाँ से अप्लाई करता हूँ स्टार्टिंग में। ओके, देख सकते हो। सिमिलरली आपको यहाँ पे और भी इफेक्ट मिलेंगे। लाइक बॉडी इफेक्ट में आप जाओगे तो आपको कुछ इस तरीके का इफेक्ट मिलेगा जो कि काफ़ी ट्रेंड में भी है, ठीक है। तो आप इन्हें भी ट्राई कर सकते हो। आप यहाँ पे ट्राई करके देखना, अच्छे लगते हैं अगर आपकी वीडियो के ऊपर तो इन्हें भी आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से करके आप ये इफेक्ट्स को अपने वीडियो के ऊपर अप्लाई कर सकते हो, स्लाइडिंग इफेक्ट को। अब इसे आपको डन करके बैक कर लेना है और हमारी जो वीडियो है वो एडिट हो चुका है। तो अब इसे अपने डिवाइस में हमें सेव करना होगा। सो सेव करने के लिए आप थाउजेंड के ऊपर क्लिक करना, थाउजेंड एटी के ऊपर, और ये जो रेजुलेशन इसे पूरा मैक्स कर देना, सभी चीज़ों को मैक्स कर देना है, ठीक है, ताकि आपका जो ये इफेक्ट है वो आपके वीडियो के ऊपर बिल्कुल प्रॉपरली आए। उसके बाद एक्सपोर्ट के ऊपर क्लिक करके सेव के ऊपर क्लिक कर देना, तो आपका जो वीडियो होगा वो एक्सपोर्ट हो जाएगा। आई होप आपको ये पता चल चुका है कैसे आप कैपकट ऐप में अपने वीडियोस के ऊपर ये स्लाइडिंग इफेक्ट को अप्लाई कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।